हेलो व्यूवर्स, आज मैं लेकर आई हूँ Crispy Potato लॉलीपॉप की रेसिपी, जो बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसे आप अपने बच्चों के कोई भी गैदरिंग पार्टी में बना सकते हैं, उन्हें बहुत पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आइए देखते हैं Crispy Potato लॉलीपॉप के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले हम एक बोल लेंगे। यहाँ पर हमने चार उबले हुए आलू लिए हैं, इसे हम अच्छे से ग्रेट कर लिए हैं। अब हम इसमें आधा कप ब्रेड क्रम डालेंगे, वन थर्ड कप ग्रेट किया हुआ चीज़ डालेंगे, दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, आधा बारीक कटी हुई प्याज, आधा बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, दो टेबल स्पून धनिया पत्ता। आप चाहे तो यहाँ पर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। एक टीस्पून नमक डालेंगे, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। हाफ टी स्पून लाल मिर्च powder, half teaspoon chilli flakes, एक टीस्पून ऑरिगेनो, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा नींबू का रस डालेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्सचर रेडी हो गया है। अब हम अपने हाथों में थोड़ा सा तेल लगाकर इसके छोटे-छोटे साइज के हम बॉल तैयार कर लेंगे। हम इसे अच्छे से बिल्कुल चिकना बॉल तैयार करेंगे। इसी तरह से हम सारे बॉल को तैयार करके रख लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड, तकरीबन चौदह से पंद्रह बॉल रेडी हुआ है। अब हम इसे एक साइड में रख देंगे। यहाँ पर हमने पाँच टेबल स्पून मैदा लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से घोल तैयार कर लेंगे। हमें ना तो ज़्यादा गाढ़ा घोल चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला।
इस तरह का मीडियम थिकनेस वाला घोल चाहिए। यहाँ पर हम एक कप ब्रेड क्रम लिए हैं। अब हम एक एक बॉल को मैदे के अंदर डिप करेंगे और इसकी एक्सेस मैदे को हम झाड़ लेंगे। अब हम इसके ऊपर ब्रेड क्रम को अच्छे से लगा लेंगे। फिर इसे हम मैदे के अंदर डिप करेंगे। हम इसका डबल कोटिंग कर रहे हैं। आप चाहे तो एक ही बार कोटिंग कर सकते हैं। डबल कोटिंग करेंगे तो बिल्कुल क्रिस्पी बॉल तैयार होगा। इसी तरह से हमें सारे बॉल को कोटिंग कर लेना है। बॉल रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ़। यहाँ पर हमने तेल को प्रॉपर मीडियम हॉट करने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें एक एक बॉल को डालेंगे। इसे हम लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। एक बार में कम से कम चार से पाँच बॉल ही डालेंगे, ज़्यादा बॉल हम नहीं डालेंगे। जब तक एक तरफ़ से कोटिंग सेट नहीं हो जाता है, तब तक हम इसकी साइड नहीं चेंज करेंगे। हम इसी तरह से उलट पलट कर सारे बॉल को फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, इसमें कितना अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे बॉल को गोल्डन होने तक के लो फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। अब आप इसमें टूथपिक डालकर बच्चों को खाने के लिए सर्व करें, उन्हें बहुत मज़ा आएगा। आप इसे शाम के नाश्ते में बनाकर बच्चों को छोटी मोटी भूख के लिए दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।